हेलो बच्चों, तो आज का जो हमारा टॉपिक है लिमिट टेस्ट फॉर आर्सेनिक आज हम आर्सेनिक की लिमिट टेस्ट की स्टेडी करेंगे एक्जाम पाइंट आफिस से बहुत इंपोर्टन्ट है अगर देखा जाए तो पिछले पाँच साल में कम से कम तीन बार या है चार नंबर या आठ नंबर में आता ही है और बहुत आसान होता है इसको लिखना बस एक बार समझने की जरूवत है इस आपरेटर्स को हम परफॉर्म करते हैं गजट आपरेटर्स में तो जब भी हमें करना पड़ता है इसको परफॉर्म तो दो गजट आपरेटर्स लेने पड़ते हैं एक लेना पड़ता है हमको इस्टेंडर के लिए और दूसरा लेना पड़ता हमको टेस्ट के लिए में जैसे कि हम लैंड को से दूसलेंद्र नैसलेंडर लेते एक टेस्ट के लिए और एक इसंडर की लिए ठीक है तो यह देखा किने चीजे सारी तो Het्म होता क्या हैP पहली चीज तो समझने की जोरती है इसमें एक 120 ml दूझ लिजाती इसका यह volume होता है 120 mm bottle होती है इसमें करक से एक glass tube इसकी length लगबाग 200 mm होती है glass tube inserted होती है इस 120 ml के bottle में और ये air tight होती है कार्क से ठीक है? कार्क से यह टाइट होती है जिससे की आरसीन गयस किसी भी तरह से बाहर या उसके जो भी बाई-प्रोडक्ट की गयसे से हो बाहर ना जा पाएं क्योंकि आरसीन क्या है? हमारे हेल्थ पॉइंट आप्सीयू से अगर limit से ज़्यादा है तो वो नुक्सान दे है तो ये इस तरह से करके हम इसको करते है अब इस glass rod में और क्या रहता है जो glass rod है यहाँ पर black color का दिख रहा है इसमें cotton लेते हैं cotton लेके उसको हम lead acetate में इसको dip कर लेते हैं और इस glass rod के अंदर insert कर देते हैं अब उसी तरह से यह उपर से यहाँ से बंद होती है यहाँ से यह बंद होती है किस के थुरू यही कॉर्क के थुरू ठीक है और यहाँ से उपर की तरह भी same कॉर्क होता है glass rod inserted होती है और इन दोनों के बीच में gap होता है जो gap होता है या दो अलग-अलग होते हैं तो इसके बीच में हम हमारा जो filter paper होता है simple filter paper होता है उसको हम क्या करते है mercury chloride के solution में dip कर देते हैं और dip करके उसको हम यहाँ पे लगा देते हैं लगाने के बाद उपर से उसको glass rod जो लगी हुई है उसको हम क्या करते हैं एरटाइड कर देते हैं और वो पूरी तरह से fix हो जाए उसके लिए हम एक clamp यूज़ करते हैं जिससे की अगल बगल कहीं gas ना जा पाए यहां से जो भी evolve होगी gas वो directly हमारी microchloride में dipped paper पे अपना stain छोड़े क्योंकि यह क्या है comparative study है यहां पर हम क्या करेंगे stain चेक करेंगे कि किसका stain ज़्यादा है और किसका stain कम है ठीक है तो यह तो बात रही हमारी gadget operators की ठीक है अब परफॉर्म कैसे करते हैं इसका basically principle क्या होता है अब principle जैसे हमने बाकी limit test में देखा है हमने क्या कहा कि फालतू की बुकिस language में जाने का नहीं है simple सी बात है जो इसकी reaction है उसी reaction को simply explain कर देना है वह हमारा क्या होता है उसका principle जैसे अगर हम बात करते हैं main reaction की तो यह main reaction हमारी परफॉर्म होती है arsene की reaction कराते है mercury chloride से तो यह क्या बना देता है di arseno mercury chloride ठीक है और यही देता है हमारा yellow color का stain yellow stain देता है और इसी में intensity चेक कर लेते हैं कि standard की जाता है या test की अब यह होता कैसे है अब लिखने की बात अगर की जाए तो क्या करते है limit test for arsenic is based on the fact that arsene क्या होती है easily reduced होती है समया किसमे arsene gas में और यह क्या करता है mercury chloride के साथ react करके हमारे paper पे yellow color का stain देता है ठीक है yellow color का stain देता है अब यह जो arsene होता है हमारा या तो trivalent form में या pentavalent form में हमको प्राप्त होता है या नि मिलता है ठीक है तो अब यहाँ पे हम reaction देखते हैं trivalent के reaction कराते हैं अगर हम hcl के साथ तो यह बनाता है arsene s acid ठीक है arsene s acid की बात की जाए तो यह देखने में h3 as o3 ठीक है तो देखा जाए तो यह थोड़ा सा याद करने में हो सकता tough लग रहा हो इसको हम और किस तरह लिख सकते हैं as o h का whole thrice या फिर इसको और एक लिखने का तरीका है yes के साथ arsene के साथ क्या है 3 o h group जुड़े हो इससे क्या हम को याद करने में तुछा सा आसानु ही हो जाती है pentavalent के साथ हगर हम reject कराते है hcl को तो क्या होता है यह arseneic acid बनाता है अब इसको भी अगर बात की जाए तो इसको भी लिखने का तरीका है यानि जो arseneous acid है इसमें सिर्फ double bond O और add कर दो अगर तो बन जाएगा हमारा arseneic acid ठीक है तो अब जब reaction की बात आती है तो इसका simply होता है जब pentavalent होता है तो reduction होता है pentavalent से क्या बनता है हमारा arseneic acid तो arseneic acid को जो हम reduction कराते है in presence of SNCL2 तो क्या बना लेता है arseneous acid अगर हमारा trivalent हुआ तो arseneous acid सीधा हमारी reaction करके arsene gas दे देगा जो कि mercury chloride paper के साथ जब evolve होके जाएगी तो ये localal का stain देगी लेकिन अगर pentavalent है तो पहले reduce होके क्या बनाएगा arseneous acid जो हमको arseneous acid मिल जाता है एक बार तो arseneous acid की reaction कराते है granulated zinc और influence of HCL तो क्या देता है हमारा arsene gas ठीक है यही arsene gas क्या होती है evolve होके इसके साथ जाती है और mercury chloride paper में क्या होती ही yellow color का हमारा stain देती है ठीक है ठीक उसी तरह से देखो यहां से यह arsene gas निकली इसके reaction के यह तरीका भी है इस तरह से बीद करके हम याद कर सकते हैं आप screenshot लेके देख सकते हो ठीक है यही arsene gas mercury chloride के साथ dye arseno mercury chloride बनाता है यही yellow color का stain देता है अब इस सारी reaction में हमारा जो impurity होती है hydrogen sulfide के form में वो क्या करती है यह जो lead acetate का cotton है जो impurity है hydrogen sulfide की वो इसको absorb कर लेता है ठीक है जिससे की अगर हमारा होगा कि hydrogen sulfide भी अगर उपर चला गया तो yellow color का stain है अब यह तो बात हो गई हमारे principle की अब हम बात करते हैं क्या procedure की तो procedure देख लेते हैं अब बात करते हैं इसके procedure की तो procedure में क्या है procedure में मैंने पहले बताया था की limit test का जो procedure होता है वो सारे procedure डिफेरेंट ने सिर्फ initial पहला step जो होता है वहीं पर difference होता है बाकी सब का सब सारा का सारा step सेम होता है इसलिए अलग-अलग न लिखके मैंने इसमें एक में ही लिख लिया जब आप exam में लिखना तो उसको separate out करके tabulated form में लिखना जिससे की क्या होता है impression अच्छा पड़ता है ठीक है आपके पास लिखने के लिए content भी हो जाता है तो इसमें क्या होता है specific quantity in water लेते हैं किसकी arsenic की है ठीक है arsenic की क्या करते है specific quantity of water ले ले लेते हैं कौन सी specific quantity जो की हमको दी गई है test करने के लिए और standard में क्या करते हैं non solution of stannous chloride लेते हैं non solution कैसे आप बनाओगे non solution के लिए हमारे पास है Indian farmacopia जो कुसके monograph में दी गई है quantity उस quantity को लेके हम इसका solution बना लेते हैं ठीक है उसका क्या करते हैं इसमें 10 gram potassium iodide मिला लेते हैं एक खास्टी जिसमें लिखा है AST AST का मतलब होता है arsenic free अब arsenic free की जरूँद क्यों करते हैं क्योंकि हम यहाँ पे test क्या करने वाले हैं test करने वाले हैं impurity कितनी ज़्यादा है arsenic की अगर हमारे potassium iodide में भी impurity हुई तब तो हमारा test वैसे ही fail हो जाएगा फिर हम कैसे पकड़ पाएंगे कि भाई जो हमारा impurity है वो limit में है limit के बाहर है इसलिए हम AST grade का potassium iodide use करते हैं और इसमें क्या आइड करते हैं 10 gram of granulated zinc और यह भी कैसा रहेगा AST grade का यानि कि arsenic free grade का फिर add करते हैं 5 ml of stannus chloride यह सारी चीज़े जो भी हम मिलाते जा रहे है सबका सब AST grade कर रहेगा ठीक है फिर solution को हम 40 minute के लिए किते 40 minute के लिए हम side में रख देते हैं और इस solution यह जितनी चीज़ें मिलाई गई है यह कहां मिलाई जाएंगी gadget operators में सारी की सारी चीज़ें हम डाल देते हैं और 40 minute के लिए इसको छोड़ देते हैं जब 40 minute के लिए छोड़ेंगे तो यहां से क्या होगा और सीन गैस निकलेगी और यहां पे जो होल है 2 mm का इस glass rod में जो होल है इसके थू जाएगा कहां पे यहां पे जो mercury chloride का जो paper लगा हुआ है ठीक है इसके साथ यह react करके क्या बना लेता है die arsino mercury chloride ठीक है और वो क्या करेगा इसके साथ react करेके yellow color का stain देता है ठीक अब वही जो और साथ में और क्या by product में hydrogen sulfide इसके लिए हमने क्या कर रखा है हमने एक cotton plug लगा रखा है जो की leadecitate में क्या है dipd है ठीक है तो यह क्या करता है trap कर लेता है hydrogen sulfide हो जिसकी वज़े से हमारा आसीन गैसी उपर जाती है और yellow color का stain एकदम clearly visible होता है ठीक अब होता क्या है अब जब yellow color का stain हो गया तो intensity of color चेक करते है रिजल्ट में रिजल्ट में हमने intensity of color कैसे क्योंकि एक बही standard के लिए हमने बना लिया और एक हमने बना लिया test के लिए और दोनों की intensity हमने चेक कर ली मैंने पहले भी बताया था limit test में जो हम standard बनाते हैं वो अपने आप में intensity है यानि गाढ़ापन है अगर standard से ज़्यादा है तो हमारा limit test fail हो जाएगा लेकिन अगर standard के बराबर या standard से कम है it means हमारा जो limit test pass है मतलब उसमें जो arsenic impurity है वो within limit है तो इस तरह से कर गए और एक चीज़ खास चीज़ क्या यह जो arsenic limit test है यह quantitative analysis है कैसे quantitative analysis है means यह कि यह जो हमने यहाँ पर filter paper लगा रखा है mercury chloride के solution में dip करके अगर हम इसको निकालें और densiometer से अगर हमको check करें तो हमें पता चल सकता है कि कितनी quantity में arsenic की impurity है या कितनी quantity में वो present है तो इसी तरह से हमारा यह limit test complete होता है ओके बच्छों good bye ठीक है